तो हम पहले वीदा पिपल का कांसेप्ट करा लेते हैं अगर मेरी यवाज सुन पा रहे हैं तो सद्राइब कांसेप्ट की बारे में सद्राइब आपको आपका वेलकम है शद्राइब वीदा पिपल समढ संग हम भारत के लोग तीनों का मतलब एक ही है और यहां जो आज मीटिंग है वो रोग हारी रोग का हरन करने वाले पुरानी हमारी बुद्ध की भाहसा में हम अपने डॉक्टर्स को रोग हारी या रोग हरन बोलते हैं उनकी खास तोर से मीटिंग है और ऐसी मीटिंग अभी 26 दिसंबर से पर है तीन चार ओल लगेंगी क्योंकि जैसे जैसे मूवमेंट पास आती जाएगी वैसे वैसे मूवमेंट बढ़ती जाएगी आज काफी मूवमेंट है और लगबग आज के हिसाब से तीन सो के करीब वहां लोग पहुँचेंगे अगर आज के हिसाब माने तो और 26 दिसंबर में अभी एक मेहने से उपर है और वहां की जो कैपिचिटी है वो 500 है 500 चेर्स की हॉल की है 150 उपर नीचे और बढ़ाए जा सकते हैं अगर यही स्पीड सबकी रही और यही जील रही लगन रही तो 500 प्लस भी क्रॉस कर जाएगे संख्या 500 पहली वार में बहुत बड़ी है अगर पूरे भारत के हिसाब से बहुत छोटी है क्योंकि हम तो लाखों में हैं हमारे जो डॉक्टर्स और पैरा मेडिकल के जो लोग हैं वो लाखों की संख्या में हैं जो काम कर रहे हैं और उन सबको जोड़ना सबका काम है तरसल यह जो 26 तारीक को हो रहा है यह इवेंट नहीं है इसलिए कोई व्यक्ति अगर यह सोच के त्यारी करें कि महां जाना है वहां एक इवेंट होगा क्योंकि अधिकतर लोग इवेंट करते हैं तो इवेंट में और मूव्मेंट में थोड़ा सा अंतर होता है इसको समझ लें इवेंट जो होता है उसके अंदर एक साल में एक काईकरम या दो साल में काईकरम या तीन साल में काईकरम कोई साल गरे का या कोई मिलने का या कोई उत्सप का या कोई इस तरह का के जैसे सारे परिवार के लोग मिले कोई फंक्शन टाइप का उस तरह का होता है इवेंट ज साथ में एक देखने और देखाने का चलन भी होता है और बहुत ज्यादा पैसा लगता है और जो मुव्मेंट होती है वो जमीन के अंदर चलती है कभी-कभी जमीन के ऊपर आती है बहुत शिलो चलती है मगर बहुत मजबूती से चलती है बार-बार चलती है लगाता चलती है जैसे ये समर्ण संग की जो मीटिंग है, ये 2014 से चल रही हैं, और अब ये थोड़ी सी जमीन के उपर आनी शुरू हुई है, साथ महिने से ये एक, जो हमारा जूम का पोटल है, वहाँ चल रही थी, जो वर्च्वल थी, अब एक्च्वल भी लगनी शुरू हो गई हैं, तो एक्च्वल की लगबग काफी बड़ी संख्या में मीटिंग्स लगनी शुरू हो गई हैं, समण संग में सारे ही प्रकार के लोग आते हैं, जो हमारे स्टी, स्टी, ओबीसी हैं, जितने भी हमारे प्रॉफेशनल्स हैं या जो प्रॉफेशनल्स नहीं हैं, लेबर हैं, किलास हैं, जो समण संग में पैदा हुआ है, चाए वो मा के पेट में हैं, चाए वो बुड़ा ह चाहें वो सजा काट रहा है, चाहें वो मरने वाला है, चाहें वो जी रहा है, चाहें वो अच्छा है, चाहें वो खराब है, अगर समड संग में पैदा हुआ है, तो वो समड संग का पैदा ऐसी मेंबर है, उसका राइट है, उसका बर्थ से राइट होता है, कि वो समड संग क स्पोक का मतलब है जो हमारे यह महापरूस हैं बुद्ध है जोतिवाफुले हैं इनके वक्त को कहने वाली है वक्ता यानि की पेरामेडिकल के लोग भी आएंगे और इसमें हमारे जैसे मरीज को जानने वाले मरीज तक पहुंचने वाले साधन लोग या मरीज वो भी इसमें शिरकत करेंगे वो भी आएंगे और यहां कोई किसी से भीक नहीं मांगता यह समण संग का नियम है सब अपनी रोटी खाते हैं सब अपनी कुर्सी पे बैठते हैं यहां कोई किसी के उपर चंदा मांगने नहीं जाता यह इसका नियम है यह नियम समण संग का यहां भी लागू है इसलिए जो ड्रीम वर्ड रिसोर्ट में जो डॉक्टर्स ने वहां आपके लिए सस्ते में लंच सस्ते में ब्रेकफास्ट और सस्ते में वहां पर एक हाई टी का अरिजमेंट किया है और बैठने का किया है तो 700 रुपे एक व्यक्ति के खाने का ख़रचा और 300 रुपे उस हॉल में यह बेठने का और चेर का ख़रचा है जो हर व्यक्ति को देना है चाहे वो medical है चाहे नोन-medical है क्योंकि सब स्वाभी मानी आदमी है अपना खर्च अपने आप उठाएंगे तो हमें फिर किसी के हातों बिकने का चांस जीर हो जाएगा फिर हमें कोई बेक नहीं सकता जैसे अब पहले समढ संग के अंदर होता था जरसल पहले इसको खाली संग बोला करते थे समढ संग तो हम इसलिए बोलने लगे क्योंकि संग जो हमारा था उसको कुछ लोग लेकर चले गए जो बंबन है तो हम समढ थे बुद्ध समढ थे जो हमारे सारे लोग वो समढ है पुरानी भासा पाली के अंदर है उसको बदलके संसकायद करके सिर्मन करने की कोशिश की गई फिए की राजता तुमनलकी दुनिया सबसे भीतरी राजा रहे हैं घंब चक्वति राजब्त रहे है और उनोंने बर्मा तक राजबूरा इस्थापित किया है जिस ते पूरा का पूरे सेडिया को महा भारत बोलते हैं उसके बाद तो यह छोटा भारत बन गया आज इसको भारत बोलते हैं अब इसको महा भारत नहीं बोलते हैं तो ऐसे हम राजा की संतान है और ऐसे विस्वगुरु बुद्धी की संतान है जिनको पूरी दुनिया मानती है जानती है और ऐसे डॉक्टर अम्मेटकर क कर दिया तो वो थोड़ा सा मौका हमारे हाथ से जाने के लिए पूरी तरह से कमान लोगों ने समाल ली और उस मौके को खतम करने के लिए पूरी मेहनत की हमारी एजूकेशन बंद कर दी मेहंगी कर दी और स्कूल हमारे प्राइवेट कर दिये कॉलिज हमारे प्राइवेट कर दिये तो प्राइवेट होगे और मेहंगे होगे तो हमारी सिक्षा हमारे हाथ से निकल गई हमारे रोजगार बंद कर दिये क्योंकि सारा सेक्टर प्राइवेट कर दिया government sector में हमको रोजगार मिलता था, वो सारे sector बेचती है, private sector अभी हमारा अतना मजबूत है नहीं कि हम वहाँ अपने लोगों को रोजगार दे सकों, हमारे पास खेती नहीं है, हमारे पास खलियान नहीं है, हमारे पास factory नहीं है, हमारे पास industry नहीं है, हमारे पास में सिर्फ एक है और वो है जन बल यानि कि हम जन बल में सब से आगे हैं और जन से के हमारी सब से ज्यादा है किसी भी काम के मैनेजर को छोड़के बाकी सारा काम हम करते हैं सिर्फ मैनेजमेंट का काम वो हमारे पास नहीं है बाकी सारे काम हम करते हैं नीचे सफाई से लेके और उपर तक के सारे काम जो एक्जिकुटिव है उसके सारे काम तो मैनेजर का काम हमें नहीं मिलता है इसलिए दिक्कत यह है कि हमारा शोषन होता है मैनेजर हमारा शोषन करते हैं उस शोषन से उस एक्टोशेटी से बचने के लिए हमारे पास में सबसे ह rigtigar है जो बावा साहब ने दिया वो है जन बाल का और जन बलके अच्छी तरह से implement करने के लिए सविधान का नहीं है तो जनमल का फाइदा हो सकता है अगर सम्विधान नहीं तो फिर जनमल का फाइदा भी नहीं रहेगा इसको इस तरह से समझ तक यहाँ डेमोक्रेसी थी, यहाँ पर सम्विधान था, तो यहाँ लोगों की बात सुनी जाती थी और एक अच्छा राज़े चलता था, उनके जाने के बहुत साल बात, लगबग अभी 500 साल पहले तक हम बलकूर ठीक थे, मगर 500 साल पहले जो एक सम्विधान को खतम करके वि परधान होता है, और एक उसके कुछ दरवारी होते हैं, चाप्रूस दरवारी होते हैं और वहाँ पबलिक की नहीं सुनी जाती, क्योंकि पबलिक को तो सिर्फ राजा की राजाग्या माननी होती है, पबलिक कोई भी अपनी ओपनियन नहीं दिय सकती, वैसा ही काम हमारे यह कैशियर और बाकी कुछ उनके मेंबर होते हैं और वो रसीद को चापते हैं और हमको कहते हैं सिर्फ पैसे दो और हम उनको पैसे देते हैं, वो हमसे पैसे लेते हैं, फिर कहते हैं कि हमको सपोर्ट दो, हमारे महां मीटिंग में आप आना, वहां खड़े होना, हम वहां उनक कि संग्ठन हमें बचाने के लिए आए और हमने संग्ठनों की सारी बात मानी फिर भी हमारे अधिकार चले गए तो समझ में आया कि भी कहीं कुछ गबर्ड हो रही है वो गबर्ड किया उसको चेक किया जाए तो पता चला कि 6743 जातियों को जोडने के नाम पर 29 लाक संग्ठन ह है हमारे ये मजाग भी हो सकता है ये कि हमारे लिए बहुत बुरी बात भी हो सकती है और یہ हसी की बात भी हो सकती है कि 6743 जातियां को जोडने के लिए 29 तो जातियों हमारे समाज के और ये जो 6743 जातियां हैं अगर ध्यान से देखेंगे तो ये 6743 नहीं है ये 6743 तब थी जब बावा साब थे बावा साब ने इनकी तीन पोटलियां माननी तीन पिटारी माननी तीन पिटा कर दिये एक SC एक ST और एक OBC आज हम सब जब लोग जानते हैं तो अपन जाएंगे बुद्ध के समय जाएंगे तो हम सारे सारे समण हैं और हमारा संग है जिसको समण संग बोलते हैं क्योंकि हम हर बार कहते हैं बुद्धन सरनंग गच्छा में तो कौन से संग में हम जाएंगे क्योंकि बुद्ध ने जो संग बनाया है उस चार प्रकार के संग है एक भिकों का, एक भिकोनी का, एक हमारे जैसे साधान उपासकों का और एक हमारे जो महिला होती हैं उनकी उपासिताओं का, यानि कि चार परकार के संग से मिलके संग बनता है, तो जब हम कहते हैं संगं सरणम गच्छामी, इसका मतलब यह नहीं है कि हम भिकों की सरण में जा रहें इसका मतलब यह है कि हम संघ की स्रण में जा रहे हैं और हमें हो संगत करो संगते में रहो तो यह संगते बोते ब पजन माने साथ रहता है तो नोने भी हमें बार बार कहा कि इकटे रहो साथ रहो और फिर यूद बावा थाए तो उनोने भी कहा और गिनाइज का मतलब है संग में रहो था का मतलब है संग्ठर बनाना है तो हमने हिसाब लगाया कि संग्धन टूट क्यों रहे हैं जब संग्धन होने के लिए सारे लोग कहते हैं तो ये टूट क्यों जाते हैं तो हमें पता चला कि इसकी जो एक बीमारी है वो है पैसा हमारे जो बिरोजगार लोग हैं वो संग्धन बना के वैड़ जाते हैं या ज संग्ठन हमारे लिए जहर हो जाते हैं इसमें जिसको पत नहीं मिलता वो दूसा संग्ठन बना लेता है जिसको पैसे का बटवारा नहीं होता वो दूसा संग्ठन बना लेता है जिसका एगो कलेश करता है वो दूसा बना लेता है और एक साल में एक संग्ठन के दो और दो के चार और चार के आट के लिएग्ड़ के बतिस के चॉश्ट के लिएट आईसे वाँ थाइस और दो Jun4 और दो ऐज़ार एक हजार चॉबुसर जोबार्टके आज यी एकत्यस लाक हो गये जिसमें दो लाक उनके हैं उन आटिस लाक हमारे हैं और चार लाक active है और यह संग्ठन सभी में हजारों की संग्ठन में हैं चाहे वो राजनितिक पार्टियां हैं चाहे वो समाजिक संग्ठन हैं चाहे वो प्रॉफिशनल्स के हैं चाहे वकीरों के हैं चाहे डॉक्टरों के हैं चाहे इंजिनिरों के हैं चाहे सरकारी करमचारियों के हैं चाहे ल हैं उनको भी लोगों ने तोड़ के उनके दो के चार चार के और आट के सोिए नगा करदे ला तो होना तो यह चाहिए था कि जब जाधा शागरूख़ा हैं तो जादा हमें जल्दी होता तो दुनिया के नमबर वट उनको कहते हैं कि दूर्दर्सी और दुनिया के नमबर वट वो पड़े लिक़्े हैं कितनी बड़ी दूर्दर्सीता उनने दिखाई उन्हें साफ कहा है मेरा कर्वा अगर आगे ना बडास हो को मेरे बच्चों तो पीछे मत जाने देना और उनके बच्चों ने क्या किया संग्धर बनाए और कारवा महीं पहुचा दिया आज इस्तिती यह है कि कुछ साल के अंदर बहुत जादा नहीं पांस साल के अंदर हमें वही स्तिती आ जाएगी कि हमें मरे हुए जानवर का मास खाने पे अपनी जिंदगी बसरतनी पड़े और वो दुनिया में जाए, पुरी दुनिया में नाम कमाए और सबसे बड़ा डॉक्टर बने, ये तरक्की होती है, और हो ये रहा है कि हमारे बच्चे जो आज डॉक्टर बने हैं, तो जो बन रहे हैं, वो एक एक करोड में बन रहे हैं, और जो एक करोड में बन रहे हैं, उ फिर जाती वादे सिटम हो जाएगा तो मरीज भी हमको नहीं मिलेंगे हमारे आदमी के पास पैसा होगा नहीं दवाईयों के लिए भी और खाने के लिए जैसे कोड़िम नहीं हुआ और वो लोग वहाँ जाती का कार्ड खेल कर मरीजो को अलग करेंगे उस से जितने भी हमारे लोग आएंगे चाहे वो इंजिनियर हैं चाहे डॉक्टर हैं चाहे वकीन हैं उनको रोजगार नहीं मिलेगा और अभी भी रोजगार नहीं मिल रहे हैं क्योंकि जो प्रमोसन होना चाहिए था वो डिमोसन में बदलता जा रहा है आप सब देखेंगे कि तरकी हमारी रुख गए है अब हमारे पास पैसे आने बंद हो गए है हमारी पदाई ऊपर की लेवल पर जाना बंद हो गए हुए या जो हमारे पीछन लोग आ रहे थे करना चाहिए तब हमें बावास आपका बताया हुआ वो सिध्धान सुन में आता है कि हमको इखटा होना चाहिए और इखटे होने में सारे तालों की चाबी है और इखटे होने में सारे फाइदे हैं क्यों फाइदे हैं क्योंकि दो अप्रेल अठारे को जब हमारे एक अधिका राता वह बापिस मिल गया जबकि ना कोई MPI आया ना कोई FMLA ना कुई मंत्री आया हमारे favor million नहीं आया हम अपने नेता हुद संघ में खुद आये हम संगधित हुए हम इखटे हुए हम और हम बिना नेता के आये तब संग हमार की मुसिबत टालं ले के लिए नेता की आउशकता नहीं है नेता जब हमारी मुसीबत नहीं टालता और वो खुद मुसीबत बन गया है और सारे अधिकार चलेगे बावा साब के रोप नहीं पाया तो बिना नेता की अगर 6 घंटे सलक पर आने पर एक अधिकार रुख सकता है तो अगर हम एक दिन के लिए सलक पर आएंगे तो हमारे चार अधिकार हो जाएंगे और अगर हम लगातार इखटे हो जाएंगे हम ऐसा के लिए इखटे हो जाएंगे तो हमारा कोई अधिकार जाए गए नहीं और जब बावा साब ने ये कहता कि आज के बाद सम्विधान लाग होने के बाद में आप राजनेती की स्थर पे तो बरावर होगे मगर आर्थिक और सामाजी की स्थर पे बरावर नहीं होगे तो अगर हम इखटे हो जाएंगे तो हम राजनेती की स्थर पे तो बरावर हैं फिर हम सामाजिक इस तरपे और आर्टिक इस तरपे भी बराबर हो जाएंगे क्योंकि 30 लाग करोल का बजट होता है और हमें कहीं भीक नहीं मांगनी हमें सिर्फ ये कहना है इखटे होके कि हमारे बजट का पैसा हमारे लोगों पर खर्च होना चाहिए और हमारी परसंटेज ह पूझी है वो मिल सकती है जो लाखो करोड में है वो मिल सकती है मगर मिलेगी जब जब आप इखटे होके आएंगे सम्विधान कहता है मेरे बच्चों इखटे होके आओगे तो तो मैं आपके साथ हूँ क्योंकि आपने सम्विधान बनाया है अपने लिए बनाया है और सा इखटे रहते हैं, वो कभी सड़क पर नहीं आते, उनके अधिकार उनके घर पहुंचाते हैं, जिन जिन लोगों ने संग बनाया हुआ है, चाहे वो सिख हैं, चाहे वो मुस्लिम हैं, चाहे वो अधरता के और भी लोग हैं, उनके अधिकार सुरक्षित हैं, उनके कोई university के अंदर, hostel के जगड़े नहीं होते, क्योंकि वो इखटे हैं, उनका समाज इखटा है, और हम भी इखटे हैं, ऐसा नहीं है, हमने दो पहल को सिद्ध कर दिया, प्रूब कर दिया, कि हम इखटे हैं, बस हमको organize होना है, जो बावा साब ने कहा है, उस organize का काम कौन करेगा, ने किसी का होगा, तो 10,000 का होगा, तो संग्ठनों के उद्दे से बड़े छोटे होते हैं, उनमें लडाईयां बहुत होती है, वो कहते हैं, तेरा संग्ठन छोटा, मेरा संग्ठन बड़ा, तेरा संग्ठन का नेता ऐसा, मेरे संग्ठन का नेता ऐसा, तेरा संग्ठन खराब ह ये बाद में बने उनमें भी जगड़े चलते रहते हैं क्योंकि उनके उद्दे से बड़े छुटे-छुटे है और हमारा जगड़ा जो है वो कहते हैं कि संग से जगड़ा है और लड़ कौन रहा है संग से संग्ठन लड़ रहे हैं तो संग्धन से संग्धन को लड़ना चाहिए और संग से संग को लड़ना चाहिए तो हमारा संग कहा है दरसल जो बुद्ध ने बनाया और बुद्ध से पहले था वो तो संग हमारा था बुद्ध से पहले कैसे था क्योंकि एक वार आपने पड़ा होगा जो बावा साब की कि पानी पर जखड़ा करते हैं वो देते नहीं है इसलिए संग में सभा हुई और सभा में एक पास हुआ कि हम युद्ध करेंगे और संग ने बहुमत से पास कर दिया मगर इस बहुमत के निर्ने के खिलाफ में सिद्धत गौतम सिद्धात गौतम खड़े हो गए उन्होंने कहा उस समय से चला रहा है जब बुद्ध बुद्ध नहीं थे यानि कि हमारे बाप दादाओं ने हमारे दादी ने हमारी परदादी ने हमारे परदादाओं ने हमारे लिए पूरा सिस्टम बना के दिया हुआ है जो संग का है और संग तो हमारा पेटेंट है हमारा राइट है ह हम बंबड नहीं है इसलिए संग पहला और आखिरा राइट हमारा है तो आज हम इसका नाम समण संग बोलते हैं क्योंकि संग अब कहीं और जा चुका है तो समण संग हैं तो समण संग के नियम बहुत अच्छे पुराने हैं समण संग में पैसे नहीं लिए जाते उस समय भी प पैसे नहीं लिए जाते या जो खर्चा होता है, mostly free मह होता है, जैसे जगे हम चुंते हैं तो free के चुंते हैं, और खाना हम खुद अपना हाथ साथ लेके आते हैं, जैसे समझ संझ में पुराने समय में लेके आते थे हम meeting करते हैं, meeting लगाता है चल रही हैं कोई खर्चा नहीं और कोई रसीद नहीं और कोई पैसा नहीं तो इसकी membership क्या है इसकी membership जतने भी भारत में समड़ लोग हैं वो सब इसके member हैं और इसमें सिर्फ membership तब जाती है जब संग बैठ जाए और वो decide करे कि यह आदमी ने संग दोड़ा है या इसने संग की खिलाब पाप किया है या संग का ये गद्दार है और उसको संग भाहूमस से निकाला दे दे तब वो समड़ संग का member नहीं रहता वना सब इसके member होते हैं इसकी कोई फीस नहीं होती इसका कोई इसका कोई registration नहीं होता क्योंकि संग का रष्ट नहीं होता और इसका कोई मालिक भी नहीं होता संग का मालिक संग ही होता है संग का leader संग ही होता है भगवान बुद्ध ने आनंद को कहा था कि आनंद आखीरे भिक्कू मत बन जाना संग चलाते रहना इसलिए आज भी बिक्कु संग चलता रहता है मगर उपासा कि यानि हमारा संग वो बंद पड़ा हुआ है अब वो दुबारा से एस्टाबलिस होके निकल आया है तो इसमें कोई व्यक्ति कभी जिंदगी में नेता नहीं बन सकता इसलिए नेता बनने मत आन है यह जो 29 यह जो 26 दिसंबर को जो मीटिंग होगी इसमें डॉक्टर का संग बैठेगा जो डॉक्टर नहीं है वो आप लोगों को सपोर्ट करेंगे वो दर्सक के रूप में बैठेंगे वहां देखेंगे आपकी सेवा करेंगे आपके साथ आएंगे तो सारे फैंसले वहा डॉक्टर का संग लेगा यानि संग महां चुनाप करेगा संग महां अपना प्रपुचल देगा संग महां अपना काम करेगा और संग में जो जो लोग एक्टिव काम करना चाहते हैं वो करेंगे और यह जो डॉक्टर का संग है यह संग पूरे भारत के संग के साथ अटेच है क्योंकि सभी समल हैं और वो अटेश हैं सिर्फ प्रोफेशनल के हिसाब से वो अलग हैं मगर डॉक्टर के सारे डिशन डॉक्टर करेंगे नॉन मेडिकल मेडिकल का डिशन कोई नहीं कर सकता उनका संग करेगा तो संग का ये जो कंसेप्ट यतना बढ़िया है कि पूरी दुनिया ने इसको अडॉक्ट किया और पूरी दुनिया ने इसका फायदा उठाया और हमी ऐसे नालायक और बेवकूब बच्चे रहे बुद्ध के बावा साब के और समनाट असुके कि अपनी पूनजी को अपने संग को नहीं पैचान पाए इसलिए जब वीदा पीपल समन संग मीटिंग लगाता है तो डॉक्टर्स की मीटिंग की डॉक्टर्स जुमहदार है कोई नोन मेडिकल जुमहदार नहीं है तो वो वेलफेर में जो भी करना चाहें, जैसे भी करना चाहें लोगों का, वो खुद अपने मुक्तियार होंगे, और वो खुद अपना काम दरेंगे, हर चीज की जुमदारी उनकी अपनी होगी, और वो इस काबिल है, तोकि जो वेक्ति डॉक्टर बन सकता है, वो अपनी ल समर्थी में लेखा हुआ है, बावा साफ के सम्विधान में ऐसा नहीं है, बावा साफ के सम्विधान में तो साफ साफ है, भारत गर राज्य संग, जिसको संग मिलके चलाता है, क्योंकि पार्लेमेंट जो है, वो भी एक संग है, जिसको वो खुद चुनती है, किसको क्या ब तो यहां जितने भी भाई जुड़े हुएं, 114 इस समय हैं, वो सब कमर कसलें, क्योंकि ये सदत पिड़किरिया है, ये जिन्तर है, संग कभी नहीं मरता, संग कभी खतम नहीं होता, क्योंकि पहले भी खतम नहीं हुआ और अभी भी खतम नहीं हुआ है, ये संग हमेसा से रहता है, इसमें लोग आते रहते हैं, जाते रहते हैं, जो ज़्यादा काम करने वाले दिश्पांच लोग मर भी जाएं, तो भी फरक नहीं पड़ता, क्योंकि इसमें व्यक्ति की आहमेत नहीं है, ये संग की आहमेत है, तो संग चलता रहेगा, काम चलता र हैगा लोगों का welfare होता रहेगा तो इक खटे होने में पावर होती है कि जब आप इक खटे होते हैं तो सत्ता आपकी हो या ना हो कोई आपकी चीज हो या ना हो आपके दिखर मगर आपकी बात मानी जाएगी कैसे मानी जाएगी जैसे जट जो हैं जो जाट हैं ये सब बिखरे हुए लोग थे मगर जो छोटु राम करके एक व्यक्ति थे लोग किया हुआ थे होनों ने छोटु राम ने इस बात को समझा के सब को इखटा करना चाहिए और वो हर्याना में पंजाब में घुम घुम के मिटिंग लगा के बोलते थे अरे जाटो को जातो इखटे हो जाओ वरना मारे जाओगे और वो इखटे हो गए आज हर्याने के अंदर किसी की भी सरकार आए, मगर जाटों का काम कोई नहीं रुखता, जाटों का काम होता रहता है, क्योंकि वो संग में हैं, वो इखटे हैं, और हम तो 120 करोड हैं, समर संग में, और अगर हम ये बात करें कि जागे हुए लोगों की, या खाली इसमें एक ऐसी वाले पार्ट की बा होते हैं, और हर व्यक्ति का संग है, सब संग में आ सकते हैं, और सबसे बड़ी बात इसके अंदर ये होती है, कि सारे संग्ठन भी इसके अंदर आते हैं, और सारे लोग भी इसके अंदर आते हैं, इससे कोई बाहर नहीं है, और ये किसी से बाहर नहीं है, जिसको जो करना ह वो आके करे, सब समण संग का पार्ट है, जिसकी जो एक्किविटीज है वो करे, जो सिवा कर सकता है, वो करे, यहां संग सब को फूरूट देता है, जो जितनी महनत करता है, उसको उतना ही मिलता है, क्योंकि हमारे बच्चे बचेंगे, तो हम बचेंगे, और वो बचेंगे ज बड़ा जानवर है उसको सेरों का जुंड फार देगा चाहे बकरी हो चाहे बेड़ हो चाहे हिरण हो उसको कोई भी खा जाएगा मगर जो जुंड में रहते हैं उन्हें को हिमारता वो बच जाते हैं कवो कि संग और जुंड जो हुए वो सुर्चा की गार्णटी है हमें अगर बचना है तो एकटे होना पड़ेगा क्योंकि हम मनुफसे हैं एक छोटी मदुमक्खी भी जंगल में एकटी रहती है छोटी छोटी कीडियां जो चीटियां होती है वो भी खटी रहती है जब जानवर त अपने बच्चों को बचाना है इसलिए जितनी तेरी से संग में आ जाएंगे उतनी तेरी से बच जाएंगे जितनी जल्दी जुड जाएंगे उतनी जल्दी बच जाएंगे और जहां जहां जुडेंगे वहां वहां बच जाएंगे और जब जब जड़े हैं तब तब जोगे अभी ये फाइदा देगा ये संगंग संगंग अच्छा में बहुत पुराना सिध्धानत हमारा है और हमारे ही बाप दादा होता है इसलिए हम सब समण संगी हैं हम सब समण समाज के हैं हम सब भाई हैं और हम सब को अपनी जान बचानी है और अपने बचे बचाने हैं और उसके बाद में जो गोर्विम्मन्ट के सेक्टर हैं, उनका लगेगा। इसके बाद उनका उसके बाद मिटिन्ग लोग अम्रोहा में खटे हो रहे हैं और उसके बाद में गुडगाओं अभी मीटिंग होई है फिर बहादुर कड में खटे हो रहे हैं उट्चपश्च filho एक मीटिंग लगी हुई है जो हर्येना के अंदर लगई है कर्नाल के अंदर लगधन है तो इसनलिकि에 पो चानकारी में है उनको जगाईए उनको बताये क्योंकि संघ में हिस्सेदाशDhui डालने जरूरी है और राइटिए है क्योंकि संग कभी पॉलिटिक्स में नहीं जाता संग कभी पॉलिटिक्स में नहीं जाएगा क्योंकि संग का काम पॉलिटिक्स करना नहीं है संग का काम तो परिवारों को जोड़ना लोगों को जोड़ना है जिनको पॉलिटिक्स करनी है वो संग को छोड़के जा सकते हैं संग मना नह करता तो कि संग ये कहता है कि सारे हमारे जितनी पॉलिटिक्स ने वो इखटा होना चाहिए इखटे हो कि आना चाहिए बगर संग कभी जिंदगी में भी पॉलिटिक्स में नहीं जाता जिसको जाना है वो संग से जा सकता है और जो संग जो पॉलिटिक्स छोड़के आ सकता है यह बलकुल आना जाना संग के नियम के अनुसार फिरी है इसलिए जिद्ध है जुड़ने की और जिद्ध है जिन्दा रहने की जितनी जल्दी जुड़ेंगे उतनी जल्दी हम बचेंगे और जो जो लोग हैं और जो सक्रिय काम करना चाहते हैं और डॉक्टर आरे स्वामी है हैं या जितने भी डॉक्टर्स हैं डॉक्टर यूवी सिंग हैं यहां चैट बॉक्स में लिखनें ताकि उनकी एक जुम्मेदारी फिक्स हो जाए और वह एक एक्टिव मेंबर के रूप में समझ संग में आ सकें धन्यवाद करते हैं अचे से करो आप सभी से ये निविदन हैं कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है, ये सभी copyright free हैं, आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे, या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं, आप YouTube पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं, इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है, आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम सब का है, हम जो बतात हैं, वो भगवान बुद्ध का है, या महापुर्सो का है, उन्हीं की बात को सरल भासा में बताते हैं, हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे, कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूझी आपकी है, धन्यवाद बाकी SU्कुल में थाहित संना है, मैं ये जो सारी ये, कि हम थाना राइट है, हम जो thorough की मैं रह सकत्क बात की बात आपकी है, लोग Keyणा सेयतर है, जोगवारा सेंपकी भीक आइट का है, भीक बात की आइखवान, वो ये ये रावश् सेफए मैं, भीक एल भीकी है, हैं कर दो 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 कर झाल झाल